हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं यूट्यूब मिष्ट्री आज हम आपके लिए लाए हैं एक नए मेहमान को जो यूट्यूब मिष्ट्री को काफी सपोर्ट करते हैं तो मिलिए हमारी नए मेहमान से इस में इस में इस मैन्यूल को पढ़ना बहुत ही जरूरी है इसमें इंस्ट्रक्शन्स मैन्यूल दिये गए हैं तो आप देख सकते हैं तक सेटिंग चार्ट का यूज करके हम किसी री प्रोड़क्त का मॉस्टर निकाल सकते हैं तो wheat का monster निकालने के 460 thickness लेते हैं ये digital monster है हमारा हम लेते हैं एक simple wheat का और उसको बाउल इएक पूरा फिल करते हैं आप इसको पूरा फिल करने के वाद इस बाउल को या कप के बड़े से बाउल में डाल करके ताकि most गैन ना हो इसमें डालने के बाद इस बाउल इसमें बराब कर देंगे बिलकु साब धानी से Input करने के बाद हम इस हैंडल को टाइट करेंगे नीचे चार लेंगे इसका मतलब 400 होगा और उपर 62 लेंगे तो दोनों को प्लस करने पर हो जाएगा हमारा 462 तो इस तरह से इस हैंडल की साहता से नीची की और प्रेस करेंगे कसने के लिए जिससे कि हमारा जो मॉस्चर मीटर है वो सेट हो सके 460 पर तो हम वीट के लिए लिते हैं 460 तो आप देख सकते हैं कि हमारा 462 आ गया है तो इस तरह से हम यूज करते हैं डिजिटल मॉस्चर मीटर का आप यहां पे देख सकते हैं 500 तक कई नंबर दी गए हैं और यहां यह पींग यावाज के साथ मॉस्चर दिखा रहा है 13.7% त इस मॉस्चिर मेशीन को आप इंडियार मार्क।स वेव साइड से खरीज सकते है। फिर देखिए, आप फिर से मैंने एक नया सेम्पल लिया है। यह रहा हमारा सेम्पल और यह रहा हमारा सेम्पल मोस्चर मेटर। तो इस पर अंक डिसीट चपे हुए है जिसको इस हेंडल की साहिता से सेट करते हैं जो हमारे मैनुल में दिया गया है और इस वटन को प्रेस करने पर यहां हमारे स्केल पर सो होता है तो यह हमारे पास एक कप है जो मैनुल के नुसार ही उस करते हैं दूसरा week up है जो हम manual के नुसार ही use करते हैं यह हमारा handle है जिसको इससे pressure देके tight किया जाता है या उसको वाहर किया जाता है यह रही हमारी manual book जिसको पढ़के सारे instructions दिये गए है यह thickness setting दी गई है जिससे किसी भी product को हम यहाँ set करके उसका moisture निकाल सकते हैं तो wheat के लिए देखते हैं 461 और cup लेते हैं A तो इस तरह से wheat का moisture इस setting से निकाल सकते हैं यह इतना cutting process नहीं है इसमें आराम से आप सारे manual को पढ़के निकाल सकते हैं तो सबसे पहले हमें एक simple लेना है और simple बिलकुल बंद होना चाहिए जिससे कि उसका moisture हावा में ओडेना तो बावल A में बिलकुल उपर तक wheat को fill करते हैं और जो हमारा बावल है जो उसमें set हो जाएगा इस तरह से उसमें import कर देते हैं तो हमने अपने wheat को जो हमारा simple है वावल A वाले को उसमें डाल के और set कर दिया है set करने के बाद अब हम यहाँ पर set करेंगे 400 प्लस 62 चार सो नीचे से set करेंगे और वावा सट को उपर से set करेंगे तो जब तक हमारा हांस से घुमता रहेगा हम उसको घुमाते रहेंगे उसके बाद जब ज़्यादा pressure की आवशकता होगी तो हैंडल की साहता से इसके नीचे की और push करेंगे जिससे की हमारा pressure इस पर लगेगा और यह set करने में बहुत ही आसानी से हो जाएगा तो इस हैंडल की साहता से बहुत आसानी से इसको काफी tight कर सकते हैं और अपने manual के अनुसार set कर सकते हैं इसमें बहुत इच्छा wiring लगा है जो आपकी काफी मदद करेगा इसको tight करने में तो बस थोड़ा सा और रहे गया है tight करने के वाद हम इस button को प्रेस करेंगे देखी बस थोड़ा सा प्रेस करने की आप सकता थी कर दिया है मैंने यहां पर 4500 वाद रचा गया यह button प्रेस किया है वटन प्रेस करने के बाद स्केल पर देखेंगे कितना मौस्चर दिखा रहा है तो यह 9 सिकंड का अंतर होता है 9 सेकंड के बाद मोस्चर दिखाई देगा तो देखिए ये पिंकी आब आज के साथ मोस्चर दिखा रहा है 13.7% तो इस तरह से आप बने रहे अपनी फैमिली यूट्यूब मिश्टरी के साथ इसी तरह से हमारे चैनल को प्यार दीजी सहीवग दीजी, सपोर्ट कीजी हम आप के लिए अच्छे प्रोडक्ट, अच्छे स्वास्ते के लिए लाते रहेंगे तो हमारे चैनल को शेर कीजीए हमारे वीडियो को लाइक कीजी, चैनल को सस्क्राइब कीजी दोस्तों कल है 15 आगस्त यानी 173 दिवस कल हम आपके लिए लाएंगे एक अच्छी सी कविता कोई टेस्टिंग नहीं जब तक के लिए जय हिन जय भारत